अब घर पर ही बनाएं कुछ ही मिनटों में बहुत ही स्वादिष्ट एकदम झागदार गन्ने के जूस जैसा रस बड़ी आसानी से। कभी-कभी अचानक से गन्ने के रस की याद आने लगती है तो मार्केट जाना तो हर बार पॉसिबल नहीं होता है, इसलिए घर पर ही बड़ी आसानी से बहुत ही स्वादिष्ट हम यहाँ पर गन्ने का रस बनाने वाले हैं। मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम गुड़ लिया है। अब ये जो गुड़ है देसी गुड़ है, इसलिए थोड़ा सा ये गीला सा है। गुड़ को हम यहाँ चाकू से थोड़ा सा क्रश कर लेते हैं, यानी बारीक बारीक टुकड़ों में इसे तोड़ लेंगे। तो अगर आपके पास जो गुड़ हो थोड़ा हार्ड हो तो आप उसे कीस भी सकते हैं, या फिर आप इसे मिक्सी जार में कुछ देर के लिए घुमा लीजिए ताकि ये छोटे छोटे इसके टुकड़े हो जाएं। तो ये जो गन्ने का रस है ना, हम बिना गन्ने से बनाने वाले हैं। इसके लिए हम यहाँ पर गुड़ का यूज़ कर रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि जो गुड़ होता है ना, गन्ने से ही बनता है, इसलिए आपको इसका जो स्वाद है बिल्कुल गन्ने के रस जैसा ही आने वाला है। तो इस क्रश किए हुए गुड़ को हम डाल देते हैं किसी बाउल में, और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैं यहाँ पर एक कप पानी डाल रही हूँ, लेकिन पानी हमें यहाँ पर ना ही गर्म लेना है, ना ही बहुत ज़्यादा फ्रिज का ठंडा पानी लेना है, नॉर्मल वाटर का ही यूज़ करना है। अब एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं, यानी गुड़ और पानी को हम यहाँ पर चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक चलाएंगे जब तक जो ये गुड़ है ना पानी में अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आप यहाँ पर गर्म पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करें, नहीं तो जो आपका गन्ने का रस का स्वाद है ना बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो देखिए कुछ ही देर में यहाँ पर गुड़ अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब ले लेते हैं एक मिक्सी का जार और जार के ऊपर एक छन्नी रख देते हैं और इसके अंदर हम ये गुड़ का पानी डाल देंगे। इससे जो गुड़ के पानी में जो भी कचरा होगा ना, कई बार गुड़ में कचरा आ जाता है, वो इस छन्नी के ऊपर रह जाएगा। और अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का। अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे इसका टेस्ट इसमें अच्छा लगता है। और इसके साथ हम यहाँ पर डाल देंगे कुछ पुदीने की पत्तियाँ, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो कम से कम ये 25 से 30 पुदीने की पत्तियाँ होंगी। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर एक नींबू लिया है, तो एक नींबू का रस भी इसमें डाल देते हैं। तो इसे भी मैं छान लेती हूँ ताकि इसमें जितने भी बीज हों ये छलनी के ऊपर ही रह जाएँ। तो इसके लिए आप यहाँ पर एक बड़ा नींबू डालें, इससे इसका जो स्वाद है बहुत ही अच्छा आएगा। तो देखिए एक नींबू मैंने यहाँ पर पूरा डाल दिया है। और अब हम इस छन्नी को हटा देते हैं और इसके अंदर हम डाल देते हैं एक चम्मच भरकर काला नमक और जार का ढक्कन लगा लेंगे। एक बार इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लेते हैं। तो बिल्कुल अच्छे से पीसिए आप, यहाँ पर कोई भी इसमें बड़े पीस नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए इसे अच्छे से मैंने पीस लिया है, तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं बर्फ़। बर्फ़ की जगह आप यहाँ पर फ्रिज का एकदम ठंडा पानी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बर्फ़ डालेंगे ना तो इसमें झाग बहुत ही अच्छा आएगा, इसलिए आप हो सके तो बर्फ़ का ही यूज़ कीजिए। और बर्फ़ मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा डाल रही हूँ, यानी 1 से 1.5 कप बर्फ़ का यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए अब जार का ढक्कन लगा लेते हैं और फटाफट से इसे एक बार और चला लेंगे, यानी एक बार और मिक्सी में हम इसे घुमा लेते हैं।
तो चलिए जार का ढक्कन खोल के देख लेते हैं कि हमारा यहाँ पर ganne ka ras बनकर तैयार हुआ है या नहीं। तो ये देखिए लग रहा है ना बिल्कुल गन्ने के रस जैसा झागदार। तो चलिए अब ठंडा ठंडा इसे सर्व कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो गिलास लिए हैं जिसमें मैं थोड़ा सा कुटा हुआ बर्फ़ डाल रही हूँ, यानी बर्फ़ को मैंने थोड़ा सा क्रश कर लिया है और इसके अंदर अब हम ये ganne ka ras डालेंगे। तो लग रहा है ना फ्रेंड्स, बिल्कुल कलर भी वही आया है जिस तरह से हम मार्केट में ganne ka ras पीते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो अगर रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही अगर आप मेरी ये रेसिपी फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज Rasoi Ghar को ज़रूर से फॉलो कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।